दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का संकल्प के YouTube channel Edu Sankalp पे। मैं कुणाल बांसल एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने एक नई वीडियो के साथ। आज हमारी वीडियो का टॉपिक है Compound Interest, और Compound Interest चैप्टर में से आज हम डिस्कस करने वाले हैं difference between compound interest and simple interest वाले क्वेश्चंस। ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और इनको करने का जो तरीका है वो भी बहुत आसान है। ठीक है जी, कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे जिसमें हम डायरेक्ट डिफरेंस का फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, और कुछ क्वेश्चंस होंगे जिसमें हम जो बेसिक मेथड्स हैं जैसे हमारा ट्री मेथड है या सक्सेसिव चेंज मेथड है, उनके थ्रू भी डिफरेंस के क्वेश्चंस को हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में सारा फोकस इसी चीज पे रहेगा कि कैसे इन क्वेश्चंस को आसानी से हम कर सकते हैं। पूरा कॉन्सेप्ट डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, तो जुड़े रहें वीडियो के अंत तक। आइए दोस्तों शुरू करेंगे आज की वीडियो। पहला क्वेश्चन जिसमें हमें कहा गया है compound interest on a certain sum for 2 years at 3% per annum। ठीक है जी, दो साल के अंदर Compound Interest हमें दिया हुआ 3% के रेट पे, कितना 101.50। तो हमें Simple Interest कैलकुलेट करके बताना है उसी सम के ऊपर, मतलब प्रिंसिपल सेम है और रेट ऑफ इंटरेस्ट भी सेम है, टाइम भी सेम है, मतलब principal, rate of interest, time तीनों चीजें सेम हो गई। Compound Interest हमें बताया गया, हमें Simple Interest की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। तो आइए दोस्तों इसमें हम यूज करेंगे सक्सेसिव चेंज वाला मेथड। ठीक है जी, अब सक्सेसिव चेंज मेथड हम कैसे यूज करेंगे देखते हैं। अगर 3% पर एनम इंटरेस्ट है तो उसके सक्सेसिव चेंज मेथड के हिसाब से टोटल Compound Interest कितना बनेगा जी, 3 plus 3 plus 3 into 3 by hundred, it means ये बनेगा हमारे लिए 6.09%। तो 6.09% Compound Interest है जिसकी वैल्यू हमें कितनी गिवन है 101.5। तो 6.09% की वैल्यू 101.50 है और हमें क्या कैलकुलेट करना है जी, Simple Interest। अगर आप Simple Interest की बात करें, हर साल 3% इंटरेस्ट लगना है तो दो साल के अंदर Simple Interest कितना बन जाएगा, 6%। तो 6.09 की वैल्यू हमारे पास अवेलेबल है जी और हमें 6% की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। तो सिंपली यूनिटरी मेथड लगाया इसमें, तो 101.5 डिवाइडेड बाय 6.09 इंटू 6 कर देंगे जी, इससे हमारा क्या निकल आएगा, Simple Interest। और इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये कितना बनेगा, और तो आंसर क्या बना हमारा, ऑप्शन सी। देखिए बहुत आसान है, हमें सिर्फ परसेंटेज पे फोकस करना है। अगर हम सक्सेसिव चेंज का मेथड यूज कर रहे हैं, टोटल Compound Interest की परसेंटेज कैलकुलेट करो कितनी बनती है, टोटल Simple Interest की परसेंटेज कैलकुलेट करो कितनी बनती है, और उसके बाद यूनिटरी मेथड लगा के वैल्यू हम कैलकुलेट कर पाएंगे।
और अब इस क्वेश्चन को करने का एक डिफरेंट मेथड है जिसमें हम difference between compound and interest and simple interest का फॉर्मूला यूज करते हैं जी। और वो फॉर्मूला क्या है उसके थ्रू अब आपको क्वेश्चन बताता हूँ। वो फॉर्मूला होता है जी difference for 2 years, दो इयर्स का डिफरेंस अगर हो Compound Interest और Simple Interest का, तो उसका फॉर्मूला बनता है difference for 2 years का, difference is equal to R percent of S I for 1 year, ठीक है जी, एस आई फॉर 1 ईयर, मतलब एक साल का जो भी Simple Interest होगा उसके ऊपर रेट परसेंट हम लगा देंगे, जितना भी रेट होगा उससे हमारा डिफरेंस आ जाएगा Compound Interest और Simple Interest का। अब देखिए इसमें हमें Compound Interest बताया गया, Simple Interest मिसिंग है, तो Compound Interest कितना है 101.5। Simple Interest हमें 2 साल का नहीं पता तो हम एस आई लिख लेते हैं। रेट कितना बताया गया हमें 3%, और एक साल का Simple Interest कितना हो जाएगा, अगर 2 साल का Simple Interest एस आई है तो एक साल का इंटरेस्ट Simple Interest कितना हो जाएगा एस आई बाय टू। तो इसको बस सॉल्व करना हमें, तो ये हमारे पास सॉल्व करके कितना बन गया three S I upon two hundred plus ये वाला एस आई इधर आके प्लस हो जाएगा is equal to one zero one point five. तो एलसीएम लेके इसको सॉल्व करेंगे, ये बन जाएगा दो सौ थ्री एस आई अपॉन दो सौ is equal to one zero one point five, ये कट जाएगा जी डायरेक्टली दो पे, तो एस आई हमारा ये भी कट जाएगा, तो एस आई हमारा कितना आ जाएगा सौ रुपये। तो इस मेथड से भी हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, बट मैं रिकमेंड करूंगा कि सक्सेसिव चेंज वाला मेथड इस क्वेश्चन में ज़्यादा सक्सेसफुल रहेगा, आपके लिए ज़्यादा आसान रहेगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं। Compound interest on a sum of money for 3 years at 5% per annum is 252.20. तो हमें Simple Interest निकालना है same rate same time period के लिए। तो सेम चीज है जैसे पिछले केस में 2 साल का केस था, इस क्वेश्चन में 3 साल का केस है। तो वही चीज सक्सेसिव चेंज मेथड, मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया कि 5% अगर रेट है तो 3 बार में, 3 टाइम्स में ये Compound Interest कितना बनाती है, 15.7625%। कितना बनाती है जी, 15.7625%। मतलब इस चीज की वैल्यू हमें गिवन है कितनी, 252.20। ये हमें Compound Interest गिवन है, मतलब 15.7625% की वैल्यू 252.20 हमें गिवन है। हमें कैलकुलेट करना है Simple Interest। <coughs> तो अगर Simple Interest की बात की जाए, हर साल 5% इंटरेस्ट लगेगा तो 3 साल में टोटल Simple Interest कितना बन जाएगा जी, 15%। तो सिर्फ 15% की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है। तो यहाँ से हम वही यूनिटरी मेथड यूज करेंगे, कितना आ जाएगा जी, 252.20 अपॉन 15.7625 इंटू 15।
इसको सॉल्व करेंगे, ये सॉल्व करने पे हमें मिलेगा टू फोर्टी रुपीज़। तो प्रिंस हमारा Simple Interest तीन साल के अंदर कितना बना जी, दो सौ चालीस रुपये हमारा Simple Interest बनेगा। ठीक है जी, होपफुली आपको ये मेथड अच्छे से समझ आया होगा। सक्सेसिव चेंज मेथड से हमने इस क्वेश्चन को किया, दोनों क्वेश्चन। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Compound interest on a sum of rupees, uh, on a sum for 2 years at twelve and a half percent per annum is rupees 510. तो हमें Simple Interest निकालना है सेम टाइम सेम रेट के लिए। अगेन सेम कॉन्सेप्ट पे ये क्वेश्चन बेस्ड है जी। अब देखो दो साल साढ़े बारह परसेंट, अब साढ़े बारह परसेंट का मतलब क्या होता है फ्रैक्शन में अगर देखें एक बटे आठ, मतलब अगर मैं किसी को आठ रुपए ब्याज पे दूँगा प्रिंसिपल के तौर पे तो मुझे एक साल में कितना ब्याज देगा, एक रुपए। तो इस पे हम ट्री मेथड यूज करते हैं। मान लीजिए हमने किसी को आठ रुपए प्रिंसिपल पे दिए ब्याज पे, तो एक साल के बाद कितना इंटरेस्ट बनेगा उस पे, एक रुपए। सेकेंड ईयर में जाएँगे तो प्रिंसिपल पे एक बनेगा, इस पे भी साढ़े बारह परसेंट, इसका एक बटा आठ बन जाएगा, कितना, एक बटा आठ। तो टोटल Compound Interest कितना बना जी यहाँ पे अगर हम कैलकुलेट करें, टोटल सी आई बना जी हमारे पास यहाँ पे two plus one by eight, मतलब के सेवनटीन बाई एट। ये हमारा Compound Interest बना दो साल के अंदर, कितने प्रिंसिपल पे, आठ रुपए। ठीक है जी, तो बस इसके बेस पे अब यूनिटरी मेथड लगाते हैं। ठीक है जी, हम बोलेंगे हमारा जो Compound Interest है वो कितना है, 510, मतलब सेवनटीन बाई एट की जो वैल्यू है वो कितनी है, 510 रुपए। ठीक है, और हमें चाहिए क्या यहाँ पे, Simple Interest. तो Simple Interest ये वैल्यू है, ऊपर वाली वैल्यू को Simple Interest होती है हमारी। तो अगर सेवनटीन बाई एट पाँच सौ दस के बराबर है तो दो की वैल्यू, दो रुपए की वैल्यू किसके बराबर होगी, पाँच सौ दस बटे सेवनटीन बाई एट इंटू टू, ये कैंसिल आउट हो जाएगा थर्टी, क्या एट ऊपर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो थर्टी इंटू टू इंटू एट कितना आ जाएगा जी, चार सौ अस्सी रुपये। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या हुआ यहाँ पे, सेकंड ऑप्शन। तो इसमें हमने ट्री मेथड को यूज किया, हमने मान के चला कि प्रिंसिपल हमारा आठ रुपये है तो उस पर हमें पहले साल में कितना ब्याज मिलेगा, एक, दूसरे साल में एक और एक बटे आठ, तो टोटल ब्याज हमें कितना मिल गया, सेवनटीन बाई एट। ये Compound Interest है हमारा, और सेवनटीन बाई एट Compound Interest की वैल्यू हमें कितनी गिवन है, पाँच सौ दस। हमें चाहिए था Simple Interest, तो Simple Interest की वैल्यू यहाँ पे कितनी बनती है, दो रुपये, तो यहाँ दो रुपये की वैल्यू कितनी हो जाएगी, चार सौ अस्सी रुपये।
आइए next question. Compound interest on a certain sum for of money invested for two years at 5% per annum is 328. वही चीज है जी, इसमें भी हमें Compound Interest की वैल्यू बताई गई है दो साल के अंदर पाँच परसेंट रेट पे, ठीक है जी। कितनी बताई गई है? तीन सौ अट्ठाईस रुपए। हमें यहाँ पे क्या निकालना है? Simple interest निकालना है सेम टाइम सेम रेट के लिए। तो वही सेम कॉन्सेप्ट इसमें भी अब हम कौन सा कॉन्सेप्ट यूज करेंगे? सक्सेसिव चेंज मेथड यूज कर रहा हूँ इसमें, ठीक है। अगर पाँच परसेंट की बात करें तो दो साल में कितना Compound Interest बनाएगा जी? ये दस पॉइंट पच्चीस परसेंट इंटरेस्ट बनाएगा, ठीक है। तो दस पॉइंट पच्चीस परसेंट इंटरेस्ट की वैल्यू हमें कितनी गिवन है? तीन सौ अट्ठाईस रुपए। और हमें निकालना क्या है? Simple interest. और Simple interest की अगर बात करें पाँच सात पाँच परसेंट के हिसाब से दो साल में कितना हो जाएगा? दस परसेंट। तो दस परसेंट की वैल्यू यहाँ से कितनी होगी ये हमें कैलकुलेट करना है। तो तीन सौ अट्ठाईस बटे दस पॉइंट पच्चीस गुना दस, यही बनेगा जी। तो इसको सॉल्व करने पे हमें मिलेगा यहाँ से थ्री ट्वेंटी रुपीज़। तो हमारा Simple interest कितना बनेगा जी? थ्री ट्वेंटी रुपीज़ बनेगा। आप चाहें तो इसको ट्री मेथड से भी ट्राई कर सकते हैं, जैसे हमने पिछला क्वेश्चन किया। आइए उससे भी अगर एक बार हम करके देखें कि कैसे होगा ट्री मेथड के थ्रू, ठीक है। अब मान लीजिए हमने किस पाँच परसेंट की बात कर रहे हैं जी, ठीक है जी। तो पाँच परसेंट का मतलब है अगर हम किसी को सौ रुपये दे रहे हैं प्रिंसिपल पे, ठीक है जी, तो वो कितना इंटरेस्ट देगा पहले साल में उसको? पाँच, ठीक है। और दूसरे साल भी पाँच देगा ही देगा, उसके अलावा इस पाँच का भी ट्वेंटी परसेंट देगा जी, ठीक है जी। इस पाँच का ट्वेंटी परसेंट कितना, सॉरी पाँच का पाँच परसेंट, ठीक है जी, और पाँच का पाँच परसेंट कितना बनेगा जी यहाँ पे? पॉइंट टू फाइव, ठीक है जी। तो दस पॉइंट पच्चीस की वैल्यू वही सेम चीज आ गई जी, दस पॉइंट पच्चीस, दस पॉइंट पच्चीस की वैल्यू कितनी है? थ्री ट्वेंटी एट, और हमें चाहिए Simple interest, Simple interest यहाँ पे कितना बन रहा है? दस, तो दस की वैल्यू कितनी होगी? सेम वही चीज जो सक्सेसिव में वैल्यूज आई थी वही सेम वैल्यूज यहाँ पे भी आई। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Compound interest on a sum of money for two years at 4% per annum is rupees 2448. ठीक है जी, दो साल के लिए जो Compound Interest है कितने रेट पे जी? चार परसेंट रेट पे कितना है जी? टू फोर फोर एट। हमें Simple interest निकालना है सेम रेट सेम टाइम के लिए। तो अगेन सेम क्वेश्चन है जी, अब इसमें भी हम सक्सेसिव चेंज मेथड यूज करके देखते हैं। सक्सेसिव चेंज मेथड के अकॉर्डिंग चार परसेंट एक साल में, तो दो साल में ये कितना इंटरेस्ट बना देगा? आठ पॉइंट सोलह परसेंट।
है। तो हमें 8.16% की वैल्यू गिवन है कितनी, चौबीस सौ अट्ठाईस, अ, चौबीस सौ अड़तालीस, ठीक है। और हमें चाहिए क्या, Simple Interest 2 साल का। तो 4% पे 2 साल में Simple Interest कितना बनेगा, 8%। तो 8.16 की वैल्यू हमें पता है, 8% की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है। तो कितना बन जाएगा, 2448 डिवाइडेड बाय 8.16 इंटू 8। तो इसको सॉल्व करेंगे, दो डेसिमल हटाए यहाँ से हमने, ठीक है जी, डेसिमल हटाने पे इसको कैंसिल आउट किया, तो ये कैंसिल आउट 3 पे हो रहा है, तो कितना आ जाएगा, 2400 रुपये। हमारा Simple Interest उसी टाइम उसी रेट के लिए कितना हो जाएगा, 2400 रुपीज। यदि आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। On a certain sum, the, uh, sum of money, compound interest for 2 years is 282.15 and simple interest for the same period is one two seventy. Rate of interest हमें कैलकुलेट करना है, तो हमें Simple Interest भी गिवन है, Compound Interest भी, रेट। तो इसमें हम डिफरेंस का फॉर्मूला यूज करेंगे दोस्तों डायरेक्टली। Difference for 2 years का फॉर्मूला मैंने पहले भी बताया आपको, difference is equal to R percent of S I for 1 year, ठीक है जी, S I for 1 year, ये हमारा फॉर्मूला होता है। तो इस फॉर्मूला को यूज करेंगे। डिफरेंस यहाँ पे कितना दिख रहा है 2 साल के अंदर, 270 और 282.15 का अगर डिफरेंस निकालेंगे तो कितना बनता है, 12.15, ठीक है जी। ये बराबर है R percent of S I for 1 year, एक साल का Simple Interest. 2 साल का Simple Interest कितना गिवन है, 270, तो एक साल का कितना हो जाएगा, 135। क्रॉस मल्टीप्लाई करने पे ये कितना आ जाएगा, 1215 बटे 135। इसको डिवाइड करेंगे, डिवाइड करने पे ये डायरेक्ट कितने पे कटेगा, 9 पे। आंसर हमारा क्या आएगा, थर्ड ऑप्शन। तो ये फॉर्मूला दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, difference between compound interest and simple interest for 2 years. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Compound interest on certain sum of money at a certain rate for 2 years is 40.8 and simple interest on the same sum is 40 at the same rate. हमें rate of interest, again same question है, सेम फॉर्मूला यूज करेंगे। डिफरेंस, डिफरेंस कितना बन रहा है यहाँ पे, 0.8 is equal to R percent of S I for 1 year, एक साल का हमें Simple Interest, 2 साल का Simple Interest कितना दिखा हुआ है जी, 40, तो एक साल का कितना हो जाएगा, 20, ठीक है। इसको सॉल्व किया, 0.8 इंटू फाइव करेंगे, कितना आ जाएगा जी, 4%।
तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आया जी? 4% पर एनम। थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। Next question, at a certain rate per annum simple interest on sum of money for 1 year is 260। ठीक है जी, एक साल का Simple Interest कितना गिवन हमें? 260। और compound interest on the same sum for 2 years, दो साल का Compound Interest हमें कितना गिवन है जी? 540.8। हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट कैलकुलेट करना है। अगेन सेम क्वेश्चन, ठीक है जी, सेम कॉन्सेप्ट। अब देखिए Simple Interest हमें एक साल का गिवन है, अगर एक साल के अंदर Simple Interest 260 रुपए है तो दो साल के अंदर Simple Interest कितना हो जाएगा? 520 रुपए। ठीक है, तो अब डिफरेंस का फॉर्मूला यूज करते हैं। दो साल का कंपाउंड Simple Interest 520, दो साल का Compound Interest पाँच सौ चालीस पॉइंट, चालीस पॉइंट एट, तो डिफरेंस कितना बना जी? 20.8 का डिफरेंस। ठीक है जी, और is equal to R percent of S I for 1 year, एक साल का Simple Interest, एक साल का Simple Interest कितना था? 260। ठीक है जी, इसको सॉल्व करेंगे तो दो सौ आठ बटे छब्बीस इज इक्वल टू आर, तो ये कटिंग करने पे हमारा कितना आया जी? 8। ठीक है, आंसर क्या हुआ? 8%। देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, बहुत आसान कर रहा है आपके क्वेश्चंस को। फॉर्मूला क्या है जी? Difference for 2 years between compound interest and simple interest is equal to R percent of SI for 1 year. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं जी। नाइन्थ क्वेश्चन क्या बोलता है? Simple interest on a sum of money at 4% per annum for 2 years is rupees 80. दो साल का हमें Simple Interest बताया गया है जी 80 रुपए है 4% रेट पे। हमें Compound Interest कैलकुलेट करना है सेम पीरियड की। ठीक है, अब देखो इसमें सक्सेसिव चेंज का मेथड भी हम यूज कर सकते हैं, ठीक है, या फिर हम ट्री मेथड से भी इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। अगर सक्सेसिव चेंज के अकॉर्डिंग देखें, एक साल में Simple Interest 4% तो दो साल में कितना हो जाएगा? 8%। ठीक है, तो 8% इंटरेस्ट Simple Interest की वैल्यू हमें कितनी गिवन है? 80 रुपए। और 4% के अकॉर्डिंग अगर Compound Interest कैलकुलेट करें दो साल का तो वो कितना बनता है जी? 8.16%। ठीक है, तो 8% की वैल्यू हमें पता है 80 रुपए है, तो 8.16% की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी, तो कितना बन जाएगा? 80 बटे आठ, आठ पॉइंट सोलह, कितना है जी सॉल्व करके? 81.6।
आंसर क्या हुआ हमारा? फोर्थ ऑप्शन। तो ये सक्सेसिव चेंज मेथड से हमने इसको ट्राई किया। हम ट्री मेथड से भी इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। आइए कैसे होगा ट्री मेथड से, आइए देखते हैं। अब दो साल के अंदर Simple Interest 80 है, तो मतलब पहले साल भी 40, दूसरे साल भी 40। और Compound Interest में क्या होता है कि इस इंटरेस्ट पे भी इंटरेस्ट लगना है, तो 40 का 4% करेंगे कितना बनता है 1.6। तो कितना Compound Interest आया जी हमारा 81.6 rupees. Next, the compound interest on a certain sum of money at 5% per annum for 2 years. Compound interest 5% rate के हिसाब से दो साल में कितना है जी 246 रुपीस। तो हमें Simple Interest निकालना है तीन साल के लिए 6% पर एनम सेम सम के ऊपर, मतलब प्रिंसिपल दोनों के इसमें सेम है, ठीक है। अब देखो पहले बात करते हैं Compound Interest, ठीक है जी। पाँच परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है, दो साल का टाइम पीरियड है, तो पाँच परसेंट रेट दो साल में या दो बार में कितना Compound Interest बनाता है जी 10.25%। तो हमें 10.25% की वैल्यू बताई गई है, कितनी है जी 246 रुपीस। 10.25% is equal to 246 rupees. हमें कैलकुलेट क्या करना है, तीन साल का Simple Interest कैलकुलेट करना है 6% इंटरेस्ट रेट पे। तो तीन साल के अंदर 6% रेट पे टोटल इंटरेस्ट Simple Interest कितना बन जाएगा 18%। मतलब हमें 18% की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। 10.25% की वैल्यू हमें बताई गई है 246 है, तो 18 की वैल्यू हम कैलकुलेट कर देंगे। 246 डिवाइडेड बाय 10.25 इंटू 18, तो ये सॉल्व करने पे हमें मिलेगा जी 432 रुपीस। तो कितना Simple Interest निकला जी 432 रुपीज हमारा Simple Interest निकलेगा। फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The simple interest and compound interest on a certain sum of money with a given rate uh, for a period of 2 years are 900 and 954 respectively. हमें सम ऑफ मनी कैलकुलेट करनी है, मतलब हमें क्या कैलकुलेट करना है जी, यहाँ पे प्रिंसिपल कैलकुलेट करना है। दोनों चीजें हमें बताई गई हैं, Simple Interest और Compound Interest. तो अब डिफरेंस का फॉर्मूला यूज कर सकते हैं दोस्तों हम इसमें, ठीक है जी। अगर डिफरेंस की बात करें, ठीक है, तो दो फार्मूला होते हैं, एक तो हमने पहले किया difference is equal to R percent of S I for 1 year. तो पहले तो वही फार्मूला यूज करेंगे जिससे हमें क्या पता चलेगा रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो डिफरेंस कितना निकल रहा है यहाँ पे 54 is equal to R percent of S I for 1 year. एक साल का Simple Interest कितना निकला 450, ठीक है जी। तो इसको सॉल्व किया, नाइन फाइव ज़ा नाइन सिक्स, फाइव टू। तो रेट हमारे पास कितना आया, बारह परसेंट। रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें पता चला जी कितना है, <coughs> बारह परसेंट। अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, प्रिंसिपल कैलकुलेट करना है। तो बहुत सिंपल है दोस्तों, हर साल कितना रेट लगेगा, बारह परसेंट। तो दो साल के अंदर Simple Interest कितना बन गया, नौ सौ। तो एक साल के अंदर कितना होगा, साढ़े चार सौ। मतलब जो बारह परसेंट रेट है, ठीक है जी, उसकी वैल्यू कितनी है, फोर फिफ्टी, क्योंकि एक साल के अंदर कितना ब्याज लग रहा है, साढ़े चार सौ। तो बारह परसेंट की वैल्यू चार साढ़े चार सौ आई। हमें प्रिंसिपल चाहिए, मतलब सौ परसेंट की वैल्यू निकाल देंगे जी यहाँ से। सौ परसेंट की वैल्यू कितनी आएगी, बटे बारह हाँ सौ। ये सॉल्व करेंगे, ये सॉल्व करने पे हमें मिलेगा थ्री सेवन फाइव जीरो। तो आंसर क्या है हमारा, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर, ठीक है जी। तो इसमें हमने डिफरेंस का formula use, same formula use किया, difference is equal to R percent of S I for one year, ठीक है जी। आइए next question. There is hundred percent increase to an amount in eight years at simple interest. Simple interest पे जो प्रिंसिपल है उसमें हंड्रेड परसेंट इंक्रीज हो रहा है जी आठ साल के अंदर। हमें Compound Interest निकालना है आठ हजार प्रिंसिपल पे दो साल के अंदर सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे। इसका मतलब पहले मुझे क्या चाहिए, रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो बहुत आसान है, देखो कैसे। आठ साल के अंदर सौ परसेंट ब्याज लग गया जी, सौ परसेंट इंक्रीज है मतलब सौ परसेंट ब्याज लग गया, तो एक साल के अंदर कितना लगेगा, सौ बटे आठ, ठीक है जी, मतलब के साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह परसेंट हमारा रेट आया। फ्रैक्शन कितनी बनती है यहाँ से, एक बटे आठ, ठीक है। अब हमें क्या चाहिए, Compound Interest चाहिए। आठ हजार प्रिंसिपल है, दो साल का क्या है जी, टाइम पीरियड। तो इसमें अब हम ट्री मेथड यूज करने वाले हैं। आठ हजार पे पहली पहले साल कितना ब्याज लगना है, एक बट्टा आठ, तो हजार रुपया हो गया जी। दूसरी बार भी इसका हजार ही बनेगा और इस हजार का एक बटा आठ करेंगे कितना बनेगा, एक सौ पच्चीस। तो टोटल अगर इन तीनों का किया कितना बनता है जी, टू वन टू फाइव। तो दो साल के अंदर आठ हजार के ऊपर कितना Compound Interest लगेगा जी, इक्कीस सौ पच्चीस रुपये। मतलब हमारा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर बनेगा। आइए next question. The sum becomes 2916 in 2 years at 8% per annum compound interest. Then the simple interest at 9% per annum for 3 years on the same amount will be. ठीक है जी, दो साल के अंदर आठ परसेंट पर एनम इंटरेस्ट के हिसाब से, Compound Interest के हिसाब से अमाउंट कितनी बन जाती है जी, उनतीस सौ सोलह रुपए। ये अमाउंट है।
और हमें Simple Interest कैलकुलेट करना है 9% के हिसाब से तीन साल के लिए सेम प्रिंसिपल के ऊपर। मतलब प्रिंसिपल हमें पता होना चाहिए कि प्रिंसिपल कितना है। अब देखो अमाउंट गिवन है, टाइम गिवन है, रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन है, तो इसमें हम रेशियो मेथड यूज कर रहे हैं प्रिंसिपल कैलकुलेट करने के। देखो कैसे, ये मैंने पिछली वीडियो में भी करवाया रेशियो मेथड Compound Interest का। आठ परसेंट की बात हो रही है जी, आठ परसेंट का जो अगर हम फ्रैक्शन डिराइव करें, ठीक है जी, आठ परसेंट की फ्रैक्शन कितनी बनती है, टू बाई फिफ्टी, मतलब एक बटा, हाँ सॉरी, आठ परसेंट की फ्रैक्शन बनेगी यहाँ पे दो बटा पच्चीस, ठीक है जी। आठ परसेंट की फ्रैक्शन कितनी बन रही है जी यहाँ पे, दो बटा पच्चीस। मतलब कि अगर हम किसी को पच्चीस रुपये प्रिंसिपल दे रहे हैं, अ, इंटरेस्ट पे, तो वो मुझे इस पे इंटरेस्ट कितना देगा, दो रुपये। मतलब पच्चीस रुपये की अमाउंट एक साल में कितनी हो जाएगी, सत्ताईस। अब दो साल का टाइम पीरियड, अगले साल भी पच्चीस की अमाउंट कितनी हो जाएगी, सत्ताईस, ठीक है। तो टोटल कितना बन जाएगा प्रिंसिपल, मल्टीप्लाई करके छह सौ पच्चीस, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो कितना बन गया, सात सौ उनतीस, ठीक है। ये हमारे पास प्रिंसिपल और अमाउंट की रेशियो आ गई जी यहाँ पे, ठीक है। अब अमाउंट हमें कितनी गिवन है, उनतीस सौ सोलह दो साल में, मतलब जो सात सौ उनतीस है इसको उनतीस सौ सोलह बना, बनाना है जी, तो क्या करना पड़ेगा, चार से मल्टीप्लाई। तो इसी तरह इसको भी चार से मल्टीप्लाई करने पे हमें क्या मिल जाएगा, प्रिंसिपल। तो छह सौ पच्चीस को चार से मल्टीप्लाई किया कितना बनता है, पच्चीस सौ रुपये हमारा प्रिंसिपल बनता है। अब इस प्रिंसिपल पे हमें क्या कैलकुलेट करना है, Simple Interest तीन साल के लिए नौ परसेंट पे। तो तीन साल के लिए नौ परसेंट पे अगर इंटरेस्ट निकालेंगे तो सत्ताईस परसेंट इंटरेस्ट निकलता है। पच्चीस सौ पे हम क्या कैलकुलेट करेंगे, सत्ताईस परसेंट इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे। ये हमारा सॉल्व करके कितना बन जाएगा, छः सिक्स सेवेंटी फाइव रुपीज़। मतलब ऑप्शन कौन सी करेक्ट बनेगी हमारे लिए, सेकंड ऑप्शन। तो हमने पहले रेशियो मेथड यूज किया, रेशियो मेथड से हमें प्रिंसिपल पता चला, उसके बाद हमने Simple Interest निकाल दिया। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The compound interest on a certain sum of money at a certain rate per annum for two years is two thousand fifty. ठीक है जी, हमें क्या बताया गया, Compound Interest बताया गया दो साल के लिए, और simple interest on the same amount at the same rate for three years. तीन साल के लिए Simple Interest कितना बताया गया, तीन हजार। हमें प्रिंसिपल कैलकुलेट करना है। तो अब देखिए तीन साल का Simple Interest तीन हजार रुपए, ठीक है जी, तो दो साल का Simple Interest कितना होगा जी, यहाँ दो हजार। अब मुझे दो हज़ार दो साल का Simple Interest भी पता है, दो साल का Compound Interest भी पता है, तो वही डिफरेंस मेथड यूज करेंगे दोस्तों। डिफरेंस कितना है, पचास रुपए का, is equal to R percent of S I for one year. एक साल का Simple Interest लेना पड़ेगा, वो कितना बनेगा जी, हजार।
तो यहाँ से रेट हमारे पास कितना आया जी? पाँच परसेंट। हमें रेट पता चल गया जी पाँच परसेंट है। अब क्या कैलकुलेट करना है? प्रिंसिपल कैलकुलेट करना है। अब अगर Simple Interest की बात की जाए, एक साल में Simple Interest कितना लगेगा जी? एक हज़ार रुपये। और एक रेट कितना है? पाँच परसेंट, मतलब पाँच परसेंट की वैल्यू कितनी है जी? एक हज़ार। और हमें कितने की चाहिए? हंड्रेड परसेंट प्रिंसिपल चाहिए, तो हंड्रेड परसेंट वैल्यू चाहिए, तो हंड्रेड परसेंट वैल्यू कितनी आ जाएगी? करेक्ट आंसर हमारे लिए क्या हुआ जी? Option number one. Next, the simple interest on a sum of money for three years is two forty rupees and compound interest at the same rate for two years is one seventy rupees. हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट कैलकुलेट करना है, बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह ही है, इसमें सिर्फ रेट कैलकुलेट करना है। तो अब तीन साल का Simple Interest हमें गिवन है, वहां से हम दो साल का Simple Interest अगर चेक करें तो कितना बनेगा? तीन साल में दो सौ चालीस, तो एक साल का कितना हुआ अस्सी, और दो साल का कितना हुआ एक सौ साठ। और तीन साल का कंपाउंड, सॉरी दो साल का Compound Interest हमें कितना गिवन है? एक सौ सत्तर। तो यहाँ से डिफरेंस कितना आया? दस रुपए का, is equal to R percent of S I for one year, एक साल का Simple Interest. और एक साल का Simple Interest हमने कितना देखा था? अस्सी। तो सॉल्व करेंगे जी, आर आ गया हमारे पास सौ बटा आठ, मतलब के साढ़े बारह परसेंट। तो कौन सा आंसर हुआ? Third option. हाँ जी दोस्तों, तो ये था आज का लेक्चर जिसमें हमने सारे क्वेश्चन डिस्कस किए difference between compound interest and simple interest को लेकर। इसमें मैंने आपको फॉर्मूला बताया एक तो डिफरेंस Compound Interest और Simple Interest का दो साल के लिए। उसके अलावा मैंने कुछ क्वेश्चंस को फ्री मेथड और सक्सेसिव चेंज मेथड से भी किया है। तो आप इस वीडियो को बार बार देखिए और क्वेश्चंस को खुद प्रैक्टिस कीजिए। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट लगता है तो हमें आप कमेंट सेक्शन के थ्रू बताइए। और भी वीडियोस इस चैप्टर में और लेके आऊंगा मैं। दोस्तों जुड़े रहे हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।